CBSE Worldz में आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम class 10 science का सिक्स चैप्टर जिसका नाम है Life Processes, उसके competency based question डिस्कस करने वाले हैं। अब यहाँ पर जो भी क्वेश्चन डिस्कस होंगे वो उस बुक के हैं जो कि सीबीएसई टीचर्स को प्रोवाइड करता है, यानी कह सकते हो टीचर्स बुक जो होती है कि टीचर को किस तरह से पढ़ाना है, क्या चीज़ें सिखानी है, उसके अंदर जो क्वेश्चन दिए होते हैं वो सारे यहाँ पर डिस्कस होंगे। और competency based questions क्या होते हैं इसके बारे में मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था, जहां पर इस चैप्टर के हमने एट क्वेश्चंस भी कर लिए थे। तो वो वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो ऊपर राइट साइड कॉर्नर में एक आई बटन बनकर आ रहा है, वहाँ क्लिक करोगे तो नीचे या आप राइट साइड में आपको आइकन बनकर आ जाएगा, ठीक है, थंबनेल होगा और टाइटल लिखा होगा उस वीडियो का, वहाँ से क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हो। तो क्वेश्चन नंबर एट तक हमने कर लिया था, आज हम क्वेश्चन नाइन से स्टार्ट करेंगे। इसमें कह रहा है an incomplete equation for the digestion of starch using saliva is shown as. तो यहाँ पर आपको इनकम्प्लीट इक्वेशन लिखी हुई है कि सलाइवा स्टार्च के साथ रिएक्ट करेगा, टेस्ट ट्यूब के अंदर हम मिक्स कर रहे हैं, यानी रिएक्शन होगा इनका, तो क्या बनेगा, क्या आउटकम आएगी। तो ये तो मैंने पिछली वाली वीडियो में भी एक क्वेश्चन में आपको कराया था कि सलाइवा और स्टार्च जब मिक्स होते हैं तो आपका सिंपल शुगर बनता है। ऑप्शन हम चेक करते हैं, will convert starch into complex, नहीं कॉम्प्लेक्स फैट मॉलिक्यूल नहीं होगा, कॉम्प्लेक्स शुगर मॉलिक्यूल नहीं होगा, क्योंकि कॉम्प्लेक्स तो आपका स्टार्च होता है, उसका ब्रेकडाउन हो रहा है उसको सिंपल बनाने के लिए, तो देखो ब्रेकडाउन होगा, ठीक है। तो सलाइवा क्या करेगा, ब्रेकडाउन करेगा स्टार्च को इनटू सिंपल शुगर मॉलिक्यूल्स, ठीक है, प्रोटीन मॉलिक्यूल ये होगा नहीं, तो इसका हमारा ये सी ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं, a student set up an experiment to study the role of enzyme in digestion of food. एक स्टूडेंट ने एक एक्सपेरिमेंट का पूरा ये सेटअप बनाया है ताकि वो स्टडी कर सके कि एंजाइम्स का क्या रोल होता है डाइजेशन में। तो देख रहे हो दो टेस्ट ट्यूब इसने लिया है, टेस्ट ट्यूब ए और टेस्ट ट्यूब बी। ए में क्या लिया है, एग वाइट, यानी जो एग होता है उसका वाइट वाला जो पोर्शन होता है वो लिया है, और पेप्सिन, इन दोनों का मिक्सचर लिया है टेस्ट ट्यूब ए के अंदर। और यहाँ पर एग वाइट, पेप्सिन और साथ ही साथ में एच सी एल भी लिया है, ठीक है। बी वाले में एच सी एल एक एक्स्ट्रा चीज़ ली है, बाकी सब सेम है। हमसे ये पूछ रहा है किस टेस्ट ट्यूब में digestion of protein will occur, किसमें प्रोटीन का डाइजेशन होगा, ये आपको बताना है। तो आपका जो एग वाइट होता है उसके अंदर प्रोटीन प्रेजेंट होता है, इस प्रोटीन को डाइजेशन का काम किसका होता है, आपका पेप्सिन का होता है, ठीक है। स्टमक के अंदर आपका पेप्सिन करता है और स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर आपका ट्रिप्सिन करता है, ठीक है। तो पेप्सिन यहाँ पर करता है, लेकिन पेप्सिन प्रोटीन के डाइजेशन तब करेगा जब उसको एसिडिक मीडियम मिलेगा, और वो एसिडिक मीडियम कौन प्रोवाइड करता है, एच सी एल प्रोवाइड करता है। तो ए वाले में एसिडिक मीडियम इसको नहीं मिला क्योंकि यहाँ पर एच सी एल हमने नहीं डाला था, और बी वाले में हमारा डला है, तो हम कह सकते हैं टेस्ट ट्यूब बी के अंदर डाइजेशन होगा। तो ए में कह रहा है तो ए नहीं होगा, बी में होगा। As H C L will break down, तो H C L break down नहीं करेगा प्रोटीन का, प्रोटीन का ब्रेकडाउन पेप्सिन ही करेगा।
तो यहाँ ये भी गलत हो गया। सी वाला क्या है, टेस्ट ट्यूब ए नहीं करेगा, बी में होगा। तो लास्ट ऑप्शन हम चेक करते हैं, टेस्ट ट्यूब बी करेगा, as H C L will activate pepsin for breakdown of the protein into simple molecule. तो ये बात बिल्कुल सही है कि देखो प्रोटीन का डाइजेशन टेस्ट ट्यूब बी के अंदर होगा, क्योंकि एच सी एल का काम क्या है कि पेप्सिन को वो एक्टिवेट कर सके, ऐसा एसिडिक मीडियम प्रोवाइड करता है जिससे आपका पेप्सिन वो अपना वर्क कर सके, यानी प्रोटीन का डाइजेशन कर सके। तो उसका डी ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन नंबर 11 देखते हैं। इमेज आपको दी हुई, यहाँ पर एक फ्लो डायग्राम है कि ब्रेकडाउन किस तरह से होता है ग्लूकोज का यीस्ट में। तो पहले आपका ग्लूकोज रहता है, उसका ब्रेकडाउन तो पहले आपका पायरुवेट में होता है, फिर यहाँ थोड़ी सी एनर्जी भी साथ में निकलती है। फिर यीस्ट के अंदर एक स्पेशल चीज़ होती है, यानी पायरुवेट तक तो सब में कॉमन होता है, चाहे ह्यूमंस की बात कर लें, एनिमल्स की बात कर लें, यीस्ट में सब में कॉमन रहता है। लेकिन पायरुवेट का जो फर्दर ब्रेकडाउन है वो यीस्ट में कैसे होता है, तो देखो यहाँ निकलता है आपका इथेनॉल, कार्बन डाइऑक्साइड और एनर्जी, ये रिलीज होता है। Under which condition these type of product are obtain, क्या कंडीशन चाहिए ये प्रोडक्ट बनाने के लिए, ठीक है, इथेनॉल, कार्बन डाइऑक्साइड और एनर्जी। तो यहाँ देखो ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड की बात हो रही है, तो यीस्ट क्या करता है, उसे O2 की ज़रूरत नहीं होती, बिना ऑक्सीजन की मदद के ही वो पायरुवेट से इथेनॉल, कार्बन डाइऑक्साइड और एनर्जी बना लेता है, यानी वो एनारोबिक रेस्पिरेशन करता है। तो एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, ये बी वाला ऑप्शन सही है, ठीक है, absence of oxygen. Question number 12 देखते हैं, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एक कॉन्सेप्ट भी आपका यहाँ पर क्लियर हो जाएगा। देखते हैं कितने लोग इसको सही कर पाते हैं। Which pathway will occur in the cell of an athlete who is performing 100 metre sprint. Sprint क्या होता है, जो छोटी डिस्टेंस की रेस होती है ना, जहां बिल्कुल फुल स्पीड में आपको दौड़ना होता है, वो स्प्रिंट कहलाती है। वैसे भी देख सकते हो 100 मीटर एक छोटी सी डिस्टेंस है। जब लॉन्ग डिस्टेंस की रनिंग होती है तो आदमी थोड़ा सा धीरे धीरे स्टार्ट करता है, वार्म अप होता है, फिर उसके बाद स्पीड पकड़ता है। लेकिन 100 मीटर में बिल्कुल सडनली आपको जीरो से मैक्सिमम स्पीड के अंदर जाना होता है, ठीक है। तो एक एथलीट है, उसके अंदर कौन सा पाथवे होगा, ठीक है, तो हम देखते हैं कि रेस्पिरेशन की बात हो रही है, वैसे भी ऑप्शन देख के आप समझ सकते हो। यहाँ देखो ऑप्शन ए हमारा ये है, ठीक है, इसको मैं लाइन बना देता हूँ, ये ऑप्शन ए है, ये बड़ा ऊपर नीचे लिखा हुआ है। ऑप्शन बी हमारा ये है, ठीक है, यहाँ तक, और ऑप्शन सी हमारा ये है, ठीक है। तो अब ऑप्शन वाइज हमको चेक करना है कि कौन सी बात सही है। देखो ग्लूकोज का पायरुवेट में कन्वर्जन होगा साइटोप्लाज्म में, ये तो कहानी हमारी सही लग रही, ए वाले में भी, बी वाले में भी, और यहाँ सी में देख सकते हो सब में सही लग रही, ठीक है, साइटोप्लाज्म में, पायरुवेट में। आगे की जो कहानी है वो इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। पायरुवेट का जो ब्रेकडाउन हो रहा है एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, तो भाई एथलीट है यानी वो एक इंसान है, और इंसान बिना ऑक्सीजन के तो कुछ भी नहीं हो पाएगा। ह्यूमंस को रेस्पिरेशन के लिए ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है, तो ए वाला तो होगा नहीं बिल्कुल। बी वाला चेक करते हैं, पायरुवेट का ब्रेकडाउन होगा लैक्टिक एसिड और एनर्जी में। कंडीशन क्या है, लैक ऑफ ऑक्सीजन, यानी जितने ऑक्सीजन की जरूरत है उतना नहीं मिल पा रहा, ऑक्सीजन की कमी है। कहाँ पर होगा ये ब्रेकडाउन पायरुवेट का, लैक्टिक एसिड और एनर्जी में, in human muscle cells. तो क्या ये ऑप्शन सही है या सी वाला देख लेते हैं। देखो यहाँ तक तो कॉमन ही है, पायरुवेट के बाद दो तरीके से ब्रेकडाउन होगा, एक lack of oxygen human muscle cells के अंदर जहां पर लैक्टिक एसिड और एनर्जी बनेगा, दूसरा ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जहां पर कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी बनेगा, ये माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होगा। अब आप आराम से सोचो बी ऑप्शन सही होगा या सी ऑप्शन सही होगा। वीडियो को पॉज करके भी आ, आप सोच सकते हो। तो चलिए मैं आंसर आपको बताता हूँ। यहाँ पर बी ऑप्शन भी सही है और सी ऑप्शन भी सही है। अगर सी वाला ऑप्शन ना होता, कोई और दे दिया होता, तब आप बी ऑप्शन चूज करते, या अगर बी वाला ऑप्शन ना दिया होता, सिर्फ सी वाला ऑप्शन होता, यानी सी में जो बात लिखी है वही लिखी होती, तो आप सी लगाते। लेकिन हमें क्या किया गया है, दोनों ही ऑप्शन दे दिया गया है। तो आपने ये चीज़ पढ़ी होगी, जब एथलीट दौड़ता है और 100 मीटर स्प्रिंट है, बहुत फास्ट उसे दौड़ना है, तो बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत अचानक से उसको पड़ जाएगी, उसके लिए उसे बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन की सप्लाई करनी पड़ेगी। लेकिन जितनी ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है बॉडी को, उतनी नहीं मिल पा रही है, क्योंकि एनर्जी की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा है। तो क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी, और उस केस में जो मसल सेल्स होती हैं वहाँ पर लैक्टिक एसिड और एनर्जी डेवलप होता है। ये बात तो सही है, लेकिन क्या सिर्फ यही चीज़ होगी या और भी कुछ होगा? तो बी वाला ऑप्शन सही तो है, लेकिन कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं दे रहा है। पायरुवेट का ब्रेकडाउन लैक्टिक एसिड में तब होगा और साथ में एनर्जी निकलेगी, वो सिर्फ मसल सेल्स के अंदर होगा। अब ह्यूमन बॉडी के अंदर सिर्फ मसल सेल्स तो है नहीं, और भी सेल्स हैं। आपके जो नर्व सेल्स हो गए वो हैं, बोन सेल्स हो गए, फैट सेल्स हो गए, ब्लड सेल्स हो गए, कई तरीके के सेल्स हैं। वहां पर क्या होगा, ये तो सिर्फ मसल सेल्स की बात हो रही है। दूसरी बात, वो एथलीट है, दौड़ रहा है, तो उसके जो लेग्स की मसल्स हैं उन्हीं को स्पेशली ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी। बाकी उसके और भी जहां मसल्स हैं, जैसे हाथों में जो मसल्स हैं उनको तो इतना वर्क नहीं करना पड़ रहा है, फेस पे जो मसल्स हैं उनको इतना वर्क नहीं करना पड़ रहा है, तो ज़्यादा एनर्जी की जो रिक्वायरमेंट है वो सिर्फ उन्हीं मसल सेल्स को है जो उस एक्टिविटी में पार्टिसिपेट कर रही हैं। जैसे आप दौड़ रहे हो तो आपके जो लेग्स की मसल्स हैं उन्हीं को ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत है, बाकी और भी जो मसल सेल्स हैं उनको ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत नहीं है, इसलिए उनको ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं है। तो वहाँ अपना नॉर्मल वाला ही पायरुवेट का ब्रेकडाउन होगा। कौन वाला? देखो ये वाला जो हमारे सी ऑप्शन में दिया हुआ है। एक तो लैक ऑफ ऑक्सीजन की वजह से लैक्टिक एसिड और एनर्जी बनेगा ह्यूमन मसल सेल्स के अंदर, और मसल सेल्स के अलावा और भी जो सेल हैं या वो जो मसल सेल्स जो एक्टिविटी में पार्टिसिपेट नहीं कर रही हैं, जिनको एनर्जी की रिक्वायरमेंट ज़्यादा नहीं है, वहाँ पर ऑक्सीजन की सप्लाई अच्छी खासी हो रही है, यानी कंप्लीट प्रेजेंस है ऑक्सीजन की, वहाँ कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर और एनर्जी रिलीज होगा। तो दोनों चीज़ें यहाँ पर होंगी। कुछ पायरुवेट आपके, उनको ऑक्सीजन की जितनी ज़रूरत है वो नहीं मिल पाएगा और वो लैक्टिक एसिड और एनर्जी रिलीज करेंगे, और कुछ पायरुवेट उन सेल्स के अंदर जहां पर ऑक्सीजन की सप्लाई उनको अच्छी खासी मिल जा रही है, वहां कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी रिलीज होगा। ठीक है, तो दोनों ही होगा। तो सी ऑप्शन सबसे बेस्ट डिस्क्राइब कर रहा है। और यहाँ पर भी देखो हमको सेल की बात कर रहा है, मसल सेल्स नहीं कह रहा है, नॉर्मल सेल यानी सारे सेल की कॉमन बात कर रहा है कि सेल्स में क्या होगा उसके, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देख लेते हैं। एक स्टूडेंट है, उसने एक्सपेरिमेंट सेटअप किया ताकि वो स्टडी कर सके ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम को, ठीक है। इस एक्सपेरिमेंट में उसने क्या किया, एक कैंडल को प्लेस किया और एक जिंदा कॉकरोच को रखा फ्लास्क ए के अंदर, और एक कैंडल और डेड कॉकरोच को फ्लास्क बी के अंदर रखा, और साथ ही में यहाँ कह रहा है burning of candle needs oxygen. Candle को बर्न होने के लिए, या वैसे भी देखो बर्निंग के लिए ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है तभी बर्निंग होती है, तो कैंडल को बर्न होने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत पड़ेगी, ये आपको बता दिया गया, ठीक है। नीचे आप सेटअप देख सकते हो, सब कुछ वही है, कुछ भी नहीं बदला, ए और बी में सब कुछ कॉमन है, बस एक फर्क है। ए वाले के अंदर हमने लिविंग कॉकरोच रखा हुआ है यानी जिंदा कॉकरोच है हमारा, और बी वाले के अंदर हमने डेड कॉकरोच रखा है, यानी एक में जीवित कॉकरोच है, दूसरे में स्वर्गवासी कॉकरोच है, ठीक है। अब देखते हैं कि हमें यहाँ पर क्या पूछ रहा है। दस मिनट के बाद स्टूडेंट ने यह ऑब्जर्व किया कि वो कैंडल जो फ्लास्क ए के अंदर थी, ठीक है, ए वाली जो थी, एक्सटिंग्विश फास्टर, मतलब वो जल्दी बुझ गई, while the candle in flask B, जो बी वाली कैंडल थी वो लंबे समय तक बर्न करती रही। इस एक्सपेरिमेंट से आप क्या इवेल्युएट कर सकते हो? तो भाई देखो सीधी सी बात है, बर्निंग किसकी वजह से हो रही है? ऑक्सीजन की वजह से हो रही है। ए वाले के अंदर कहानी क्या है, कुछ ऑक्सीजन कैंडल यूज कर रहा है बर्निंग के लिए, और कुछ ये महाशय जो है कॉकरोच वो यूज कर रहे हैं सांस लेने के लिए, ब्रीदिंग के लिए, रेस्पिरेशन के लिए। वहीं फ्लास्क बी की बात करें तो यहाँ पर सारी की सारी जो ऑक्सीजन है वो कैंडल ही यूज कर रही है, और ये जो हमारे स्वर्गवासी कॉकरोच हैं उनको ऑक्सीजन की जरूरत तो है नहीं, वो तो मर चुके हैं। तो ए वाले के अंदर ऑक्सीजन बढ़ गई है, कुछ ये इस्तेमाल कर रहा है कुछ ये, तो यहाँ पर ऑक्सीजन हमारी कम है इसके अंदर, और यहाँ पर सारी की सारी कैंडल यूज़ कर रहा है, यानी ज़्यादा ऑक्सीजन मिल रही है, तो ज़्यादा देर तक ये जलेगी, ठीक है। ऑप्शन चेक कर लेते हैं, देखो यही सब दिया होगा उसमें भी। Candle produce high amount of carbon dioxide, तो भैया ऐसी बात नहीं है, दोनों ही तो बर्न कर रही है। Living being consume oxygen during respiration, तो ये पॉइंट सबसे सही है कि जो लिविंग बींग्स हैं, जो भी जिंदा है, जैसे कॉकरोच हो गया, ह्यूमंस हो गए, वो ऑक्सीजन को कंज्यूम करते हैं, इस्तेमाल करते हैं रेस्पिरेशन के टाइम, ठीक है। तो बी ऑप्शन इसका सही है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं, student setup an experiment to study human respiration using lime water, ठीक है। तो ह्यूमन रेस्पिरेशन वाला सिस्टम उसे स्टडी करना है, लाइम वाटर का इस्तेमाल करके वो स्टडी करेगा, और लाइम वाटर है, साथ में टेस्ट ट्यूब है और स्ट्रॉ है, ये तीनों चीज़ें यूज़ करके उसे स्टडी करना है। अब जो आपका लाइम वाटर होता है वो कलरलेस होता है in the absence of carbon dioxide. जब कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट ना हो तब आपका जो लाइम वाटर है वो कलरलेस होता है और मिल्की हो जाता है जब उस लाइम वाटर के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड चला जाता है। अब स्टूडेंट ने क्या किया, fills a freshly prepared lime water, बिल्कुल ताज़ा ताज़ा बनाकर लाइम वाटर को टेस्ट ट्यूब के अंदर डाला, यानी अभी उसके अंदर कोई कार्बन डाइऑक्साइड नहीं है, फ्रेशली अभी बना हुआ है, और ब्लो किया एयर, यानी फूंक मारी स्ट्रॉ के जरिए इसके अंदर, ठीक है, इस टेस्ट ट्यूब के अंदर स्ट्रॉ के जरिए एयर को ब्लो किया इस लाइम वाटर के अंदर। उसने ये ऑब्जर्व किया कि जो सोल्यूशन था वो क्लाउडी हो गया, तो देखो अगर आपसे लिखा हो मिल्की या लिखा हो क्लाउडी तो बात एक ही है, यानी लाइम वाटर के अंदर जब कार्बन डाइऑक्साइड की सप्लाई होती है, उसको मिक्स करते हैं तो वो मिल्की हो जाता है। मिल्क मतलब थोड़ा वाइटिश जैसा हो जाता है। क्लाउडी भी कह सकते हैं कि क्लाउड भी हमारा वाइट होता है। ऑप्शन चेक करते हैं, what can be evaluated from this observation, इससे हम क्या इवेलुएट कर सकते हैं। Oxygen is exhaled during respiration, oxygen निकलती है तो नहीं भैया। Glucose is produced, glucose produce नहीं होता। Carbon dioxide exhaled during respiration, तो ये बात सही है। जब हम एक्सहेल करते हैं, सांस को बाहर निकालते हैं, तो यहाँ पर देखो आधा लिखा है डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड होना चाहिए, तो कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलती है, तभी तो ये सोल्यूशन हमारा क्लाउडी हो गया, हम कह सकते हैं मिल्की हो गया, तो सी इसका सही है। क्वेश्चन नंबर 15 देख सकते हैं हम, इमेज यहाँ पर शो की जा रही है transportation of gases in body through hearts and lung. तो गैस किस तरह से ट्रांसपोर्ट होती है लंग्स और हार्ट से पास होते हुए, ये पूरा डायग्राम दिया हुआ है। यहाँ पर हमको करेक्ट ऑर्डर बताना है, तो चलिए शॉर्ट में हम पूरा सर्कुलेटरी सिस्टम ही समझ लेते हैं ह्यूमंस का कि कहानी क्या होती है। तो सबसे पहले एयर जाती है हमारी लंग्स के अंदर, ठीक है, वहाँ से जो ऑक्सीजन है वो ब्लड के अंदर चला जाता है। तो ब्लड के अंदर जब ऑक्सीजन चला जाता है तो उस ब्लड को हम कहते हैं ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है। यहाँ पर अच्छी खासी अमाउंट में ऑक्सीजन प्रेजेंट है इस ब्लड के अंदर। अब ये ब्लड आगे की तरफ जाएगा, कहाँ जाएगा, हार्ट में जाएगा, क्योंकि इसे पंप होना है, इस पर प्रेशर बन जाए ताकि वो पूरी बॉडी के अंदर घूम सके। तो हार्ट के जिस हिस्से के अंदर वो इंटर करता है लंग्स से, वो आपका लेफ्ट एट्रियम कहलाता है, ठीक है। लेफ्ट एट्रियम से ये जाता है आपका लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर, और फिर यहाँ से एओर्टा के थ्रू होते हुए यहाँ देख सकते हो ये बॉडी की हर हिस्से तक पहुंचेगा। हर जगह पर आपका जो है वो सेल प्रेजेंट है। सेल के अंदर क्या होगा, देखो ये ऑक्सीजन पहुंच गया सेल के अंदर ब्लड के थ्रू। यहाँ पर रेस्पिरेशन आपका होगा, रेस्पिरेशन से कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होगी। ये कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ चली जाएगी, ब्लड के अंदर चली जाएगी, ठीक है। तो अब हम देखते हैं यहाँ पर क्या होगा। तो यहाँ से आपका जब निकलेगी सेल से, तो ये ब्लड कैसा है आपका, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, ठीक है। यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड का जो अमाउंट है वो बढ़ चुका है। वेना कावा के थ्रू होते हुए ये इंटर करेगा आपका राइट एट्रियम के अंदर, फिर आपका एंटर करेगा यहाँ पर राइट वेंट्रिकल के अंदर, फिर यहाँ से ये पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू बाहर निकलेगा और लंग्स से पहुंच जाएगा। ये कहानी है पूरी। चलिए ऑप्शन चेक करते हैं, अब आप समझ गए होंगे। तो मैंने आपको बताया कि पहले लंग्स है, लंग्स से ये निकलेगा ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ये पहुंचेगा हार्ट के अंदर। हार्ट के किस हिस्से में पहुंचेगा, लेफ्ट एट्रियम में, ठीक है। यहाँ से पंप होके निकलेगा, यहाँ भी वही ऑक्सीजनेटेड ब्लड ही है, बॉडी के सेल्स तक जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन देखते हैं, लंग्स से पल्मोनरी वेन के अंदर जाएगा, बात सही है। बी में भी यही कह रहा है, बाकी सी और डी में पल्मोनरी आर्टरी की बात कर रहा है, तो सी और डी तो गलत हो गया हमारा, ठीक है। इसको हम कैंसिल कर देते हैं। अब ए और बी में ही हमको मेनली देखना है। इसके बाद कहाँ एंटर करता है, लेफ्ट एट्रियम के अंदर। तो देखो लेफ्ट एट्रियम की हम बात कर रहे हैं, यहाँ राइट एट्रियम की बात कर रहा है, तो ये बी वाला हमारा गलत हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसको हम आगे देख लेते हैं। लेफ्ट एट्रियम के बाद मैंने क्या बताया था, देखो लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर एंटर करता है, एओर्टा के थ्रू वो बॉडी सेल तक पहुंच जाता है, ठीक है। तो ए ऑप्शन इसका सही है।
क्वेश्चन नंबर 16 देख लेते हैं। आपको इमेज शो की गई है यहाँ पर ऑक्सीजनेटेड और deoxygenated blood in human heart. तो जो ग्रे कलर का है वो आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड है और जो व्हाइट कलर से शो कर रहा है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है। हमसे क्वेश्चन में ये पूछ रहा है what is the direction of the deoxygenated blood from right atrium of the heart. तो राइट एट्रियम से जब ब्लड निकल रहा है हार्ट के, जो डीऑक्सीजनेटेड वाला ब्लड है, उसका डायरेक्शन कहाँ है, वो कहाँ जाएगा उसके बाद। तो ये रहा हमारा राइट एट्रियम, यहाँ पर देख सकते हो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है व्हाइट वाला, ये जाएगा आपका राइट वेंट्रिकल के अंदर और उसके बाद ये देख रहे हो यहाँ से लिखा हुआ है टू लंग्स, यानी लंग्स में पहुंच जाएगा। तो देखते हैं ऑप्शन क्या है, टुवर्ड्स लंग्स, तो हाँ बात सही है, ये ऑप्शन इसका सही होगा। बाकी डी वाले ऑप्शन में देख रहे हो लेफ्ट एट्रियम की बात कर रहा है, अगर लेफ्ट एट्रियम ना लिख के राइट वेंट्रिकल लिखा होता तो आप डी ऑप्शन लगाते, क्योंकि राइट एट्रियम के बाद वो राइट वेंट्रिकल के अंदर पहले पहुंचेगा, उसके बाद वो लंग्स में जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 17 देख लेते हैं। आपको इमेज शो की गई है कि फिशेस के अंदर किस तरह से सर्कुलेशन होता है ब्लड का, ठीक है। तो हमसे पूछ रहा है which option correctly trace the pathway of blood flow in fish. तो ब्लड कैसे फ्लो करता है, थोड़ा सा इसको आप समझो। अब डायग्राम देखो, ये वैसे तो यहाँ पर आपको रेड आर्टरीज लिखा हुआ है, ये कलरलेस इमेज यूज़ की गई है ब्लैक एंड वाइट, इसीलिए आपको यहाँ कलर नहीं शो कर रहा है। लेकिन वैसे भी आप कॉमन सेंस लगा के देख सकते हो कि यहाँ पर जो फ्लो हो रही है इसके अंदर वो थोड़ा हल्के कलर वाला है, यानी जो हल्के कलर वाला है वो हमारा क्या है, ऑक्सीजन रिच ब्लड है, जिसे हम ऑक्सीजनेटेड ब्लड भी कह सकते हैं। और यहाँ देख रहे हो ब्लू वेन्स, अब कलर तो शो नहीं कर रहा है, लेकिन यहाँ जो डार्क कलर वाला है उससे हम आइडिया लगा सकते हैं ये ऑक्सीजन पुअर ब्लड है, जिसे हम डीऑक्सीजनेटेड ब्लड भी कह सकते हैं, ठीक है। तो लाइट कलर वाला हमारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड है और डार्क कलर वाला हमारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है। यहाँ पर आपका हार्ट है, ये गिल कैपिलरीज है, ये पूरा। तो देखो जैसे ह्यूमंस में हमारे लंग्स जो काम करता है ना, फिशेस के अंदर वही काम गिल्स करती हैं। इस डायग्राम को थोड़ा सा हम फ्लो डायग्राम में बदल लेते हैं। ये हमारा हार्ट है, तो चलिए हम यहाँ हार्ट बना लेते हैं। हार्ट के अंदर कौन सा जा रहा है, देखो डार्क कलर वाला, यानी हमारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जा रहा है। हार्ट का काम सिर्फ पंप करना है, तो निकलेगा भी तो हमारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। ये कहाँ जा रहा है, देखो यहाँ पर ये कैपिलरीज बनी हुई हैं, गिल्स कैपिलरीज, यानी गिल्स के अंदर जाएगा। और गिल्स क्या करेंगी, इस ब्लड को ऑक्सीजनेट करेंगी, क्योंकि वाटर जब गिल्स से पास होता है तो वाटर के अंदर जो डिजॉल्व ऑक्सीजन होती है वो गिल्स के अंदर चली जाती है, जिसके थ्रू फिर गिल्स की जो कैपिलरीज हैं, जो वहाँ पर ब्लड वेसल्स हैं, उसके अंदर पहुँच जाती है। तो गिल्स की वजह से ये ब्लड कैसा हो जाएगा, ऑक्सीजनेट हो जाएगा, ऑक्सीजनेटेड ब्लड, और ये निकल जाएगा और फिर बा, बाकी जो बॉडी के सेल्स हैं वहाँ तक पहुँच जाएगा। अब ऑप्शन वाइज हम चेक करते हैं, जो गिल्स कैपिलरीज यानी गिल्स से कैसा ब्लड निकलेगा, ऑक्सीजनेटेड ब्लड, हाँ ठीक है, लेकिन वो हार्ट में नहीं जाएगा, बॉडी में जाएगा, ठीक है। तो ये ऑप्शन गलत हो गया। Gill capillaries oxygenated blood body cell तक जाएगा, सीधी बात है, सेल में जाएगा, रेस्पिरेशन होगा तो वो डीऑक्सीजनेट हो जाएगा क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो रही है। फिर ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड हमारा हार्ट के अंदर एंटर करेगा, जैसे मैंने आपको दिखाया, और ये चला जाएगा गिल्स के अंदर, ये भी मैंने आपको दिखाया। तो बी ऑप्शन इसका सही होगा, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 18 देख लेते हैं। इमेज आपको शो की गई है circulation of blood in fishes and human. तो फिश का और ह्यूमन दोनों की कहानी आपको यहाँ पर दी हुई है। क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है, how circulation of blood in fish different from the humans. तो इनमें दोनों में डिफरेंस क्या है? ऑप्शन चेक करते हैं। The heart of the fish is bigger in size. तो भाई साइज की बात नहीं है, मछली छोटी होगी तो छोटा हार्ट होगा, बड़ी मछली लोगे तो उसका हार्ट ही बड़ा होगा। तो ये हमें कंपेयर करना पड़ेगा कि किस फिश की आप बात कर रहे हो। Flow of blood in fish is unidirectional, तो हार्ट पंप करेगा जहाँ से, तो फिर एक ही डायरेक्शन में फ्लो करेगा, ये तो कॉमन है दोनों में, तो ये डिफरेंस नहीं हुआ। The blood goes through heart only once in the fish, तो ये कहानी स्पेशल है, बिल्कुल आपके अच्छे से बुक में ये चीज़ मेंशन है कि फिश की कहानी क्या होती है। होता देखो यहाँ पर यह है कि फिश के केस में यहाँ हार्ट से पंप हुआ, गिल्स के अंदर गया, गिल्स से ये बॉडी के अंदर गया, फिर हार्ट के अंदर आ गया। यानी इस एक साइकिल के अंदर जहां से ब्लड चला था वहां से जब वापस आया तो एक बार गिल से पास हुआ और एक ही बार हार्ट से पास हुआ। लेकिन ह्यूमंस की बात कर लें तो यहाँ देखो, यहाँ से ब्लड जो चला वो पहले हार्ट के अंदर जाएगा, पंप होगा, बाहर निकलेगा, बॉडी सेल तक जाएगा, फिर उसके बाद होके वापस हार्ट में जाएगा और फिर यहाँ से होते हुए लंग्स में जाएगा। तो एक बार लंग्स से हार्ट में गया, दोबारा फिर बॉडी से हार्ट के अंदर गया, यानी एक बार जहां से चला था वहां से पहुंचने में दो बार ये हार्ट से उसे पास होना पड़ा, यानी डबल सर्कुलेशन इसे हम कहते हैं। वहीं फिशेस के अंदर क्या होता है, सिंगल सर्कुलेशन होता है, ह्यूमंस में डबल सर्कुलेशन होता है। एक ही ब्लड जो चला था वो दो बार हार्ट से पास होगा। तो डिफरेंस यही है, the blood goes through heart once only, only once in fish. तो फिश में एक ही बार हार्ट से पास होता है, तो सी ऑप्शन इसका सही है। बाकी डी ऑप्शन कह रहा है heart of the fish has more chamber, तो नहीं, बेस के दो ही चैम्बर होते हैं, ह्यूमंस के तो फोर चैम्बर होते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 देख लेते हैं। आपको इमेज शो की गई स्ट्रक्चर ऑफ एन आर्टरी, ठीक है, आर्टरी आपको शो किया गया है, यहाँ पर देख रहे हो थिक आउटर वॉल, इसकी बाहर की जो वॉल है वो मोटी है, narrow central lumen through which blood flows, ठीक है, पतला सा रास्ता होता है जहां से ये ब्लड फ्लो होता है। Which statement support the likely reason for the thick wall in arteries, तो ये जो आर्टरीज हैं इनकी वॉल थिक क्यों होती है, सिंपल आपसे यही पूछ रहा है। ऑप्शन वाइज चेक करते हैं, to carry large amount of blood, तो भाई ब्लड जितना फ्लो कर रहा है उतना ही कैरी करेगा, तो ये बात नहीं है। To allow easy exchange of gases with cell, cell के अंदर जाता है तो एक्सचेंज सेल के अंदर ही होता है, तो ये बात भी हमारी गलत हो गई। To ensure blood flow in only one direction, तो हार्ट ने पंप किया है, उसका प्रेशर इतना ज़्यादा है कि वो एक ही डायरेक्शन में फ्लो करेगा, आर्टरीज मोटी हो या पतली, यानी उनकी जो वॉल्स हैं, ठीक है, तो ये भी बात गलत हो गई। To sustain high pressure of the blood from the heart, तो भाई हार्ट से अभी ब्लड निकल रहा है और आर्टरीज का काम क्या होता है, हार्ट से निकलने वाले ब्लड को आगे लेकर चलना। तो हार्ट ने पंप किया है तो प्रेशर यहाँ पर हाई है, इसीलिए आर्टरीज की जो वॉल होती है वो मोटी होती है ताकि इस प्रेशर को झेल सकें। अगर मोटी नहीं होगी तो ये रप्चर हो सकती है, यानी ये फट सकती है। तो डी ऑप्शन इसका सही होगा। तो यहाँ पर इस वीडियो में हमने 11 क्वेश्चन डिस्कस कर लिए। आगे के जो बचे हुए क्वेश्चन नंबर 20 से 30 वाले हैं वो अगली वीडियो में हम डिस्कस कर लेंगे। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल कि ये जो क्वेश्चंस है उसकी वो कहाँ मिलेंगे हमको, तो इसके लिए अलग से मैंने प्लेलिस्ट बना दी है।
Competency based question वाली, तो जैसे ही आप डिस्क्रिप्शन में जाओगे, यानी आपकी वीडियो ऐसे प्ले हो रही है, फ़ोन आपका ऐसी पोजीशन में है, तो यहाँ पर एक एरो टाइप का बना होगा, उस पर क्लिक करोगे, स्क्रॉल डाउन करोगे तो डिस्क्रिप्शन आपका ओपन हो जाएगा। वहाँ पर ऊपर ही ऐसे हैंड जैसा वो बना होगा, फिंगर टाइप का ऐसे, तो सामने आपको लिखा होगा प्लेलिस्ट का नाम, उसके बगल में या नीचे आपको ब्लू कलर से लिंक होगा, वहाँ जस्ट आप क्लिक करोगे तो वो प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगी। वहाँ पर सारी वीडियोज़ आपको ये मिल जाएंगी। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए, अच्छी लगी हो तो लाइक करिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। उसके बगल में एक बेल का आइकन होगा, उसको दबा के ऑल पे क्लिक कर देंगे तो जब भी नई वीडियो आएगी आपको मैसेज आ जाएगा। और इस वीडियो को और दूसरी वीडियोस को भी आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि मुझे और वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिल सके। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Thank you.